आज देश 75वां गणतंत्र दिवस मना रहा है और इस मौके पर अब से थोड़ी देर में Kartavya Path पर भव्य आयोजन शुरू हो जाएगा।
और Kartavya Path पर आज की परेड की सलामी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू लेंगी। तो इस बार गणतंत्र दिवस परेड के चीफ गेस्ट हैं France के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों। और Kartavya Path पर आज होने वाली परेड में भारत की सैन्य ताकत के साथ सांस्कृतिक विरासत की झलक देखने को मिलेगी।
साथ ही इस बार की परेड में नारी शक्ति की भी झलक देखने वाली है। इसलिए कहा यह जा रहा है कि इस बार की गणतंत्र दिवस परेड कई मामलों में बेहद खास होने जा रही है। पहली बार परेड में 80% महिलाएं शामिल हैं।
और सेना की तीनों टुकड़ियों की कमान के साथ ही ज्यादातर दस्तों की कमान महिला ऑफिसर्स के हाथों में देखने को मिलेगी। और ये भारत के और बदलते भारत के और नए भारत की एक तस्वीर होगी। तो तस्वीरों में जो आप अभी देख रहे हैं ये फुल ड्रेस रिहर्सल की तस्वीरें हैं, लेकिन जब आज परेड की शुरुआत होगी तो सबसे बड़ी खासियत क्या होगी इस परेड की, इसमें भारत जो स्वनिर्भर होता जा रहा है, सेल्फ सफिशिएंट होता जा रहा है, खासतौर पे डिफेंस के क्षेत्र में, उसकी एक एक तस्वीर दिखाई देगी। लेकिन हमारे जो खास मेहमान हैं France के राष्ट्रपति एमनुएल मैक्रों, वो भी बहुत विशेष अतिथि होंगे इस लिहाज से कि भारत और France के बीच जो हमारी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है उसके भी 25 साल पूरे हो रहे हैं। ऐसे में जब राष्ट्रपति मैक्रों यहां पर मौजूद रहेंगे, France का जो सैन्य दस्ता जब मौजूद रहेगा, वो भारत और France की दोस्ती को मीनाक्षी कई और हम कह सकते हैं कि ऊंचाइयों तक लेकर जाएगा।
आप ठीक कह रहे हैं, भारत और France की दोस्ती की एक नई इबारत तो लिखी जाएगी, लेकिन बीते कुछ सालों में जो गणतंत्र दिवस में भारत की सैन्य शक्ति दिखाई दी है, भारत की नारी शक्ति दिखाई दी है, भारत की सांस्कृतिक झलक दिखाई दी है और भारत में जितने भी विदेशी मेहमान आए हैं उनके साथ भारत की प्रगाढ़ होती दोस्ती दिखाई दी है, वो हम इन तस्वीरों के जरिए आपको याद दिला रहे हैं। साल 2015 से लेकर साल 2023 तक की ये झलकियां इस वक्त आपके सामने हैं।
और प्रधानमंत्री मोदी 2015 से लगातार जब यहां पर परेड की बात होती है तो उनके जो आप देख रहे हैं ना साफा जो बांधते हैं, जो भारतीय संस्कृति का एक प्रतीक है, वो अलग अलग जो ढंग से नजर आती है, वो भी कहीं ना कहीं सांस्कृतिक भारत को जोड़ता है। अब से थोड़ी देर बाद Kartavya Path पर झंडा फहराया जाएगा, तिरंगा फहराने के बाद परेड की शुरुआत होगी, लेकिन उससे पहले देश के तमाम जगहों से ध्वजारोहण की तस्वीर आ रही है। लेकिन ये खास तस्वीर आप देख रहे हैं, पहाड़ों की ऊंचाइयों पर आईटीबीपी के जवान किस तरह से देश की निगरानी करते हैं। तो आईटीबीपी के जो जवान आप देख रहे हैं बर्फ के बीच देश के सीमा पर निगरानी कर रहे हैं, लेकिन दिल में भारत है, दिल में इंडिया है और वो जज्बा है।
तो आईटीबीपी यानी कि इंडो तिब्बतियन बॉर्डर फोर्स और यहां पर जेपी नड्डा। मीनाक्षी।
दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय में राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के जेपी नड्डा ने ये ध्वज फहराया। तो महाराष्ट्र के नागपुर से भी तस्वीरें आई, जहां पर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने झंडारोहण किया। ये तस्वीरें आप इस वक्त देख रहे हैं बीजेपी हेडक्वार्टर की, जहां पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ध्वजारोहण करते हुए नजर आ रहे हैं। बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर की ये तस्वीरें आपके सामने। और अब नागपुर की भी तस्वीर आप देखें, जहां आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने ध्वजारोहण किया। ये भारत की सांस्कृतिक एकता, भारत एक गणतांत्रिक देश है, उसका परिचय देती एक एक तस्वीर आपके सामने है। देखिए, पहले ध्वजारोहण किया गया और उसके बाद भारत माता का तिलक करते हुए नजर आ रहे थे आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत।